नमस्कार, मैं प्रियरंजन और आज की इस एपिसोड में hdfc bank को डिस्कस करेंगे। hdfc bank में ऐसे एडिटोरियल दिखेंगे कि HDFC bank chief Jagdishan is focus on profitable growth, will investor buy his vision, but I don't think so कि we should buy his vision, क्योंकि technically short term trend negative है। और हमने कहा कि हर अप ट्रेंड एक अपॉर्चुनिटी है स्टॉक को शॉर्ट करने के, और जैसे ही हमने कहा यहाँ से देखेंगे कि हर अपर ट्रेंड से एक सेलिंग दिख रही है। कुछ भी बड़े अपडेट्स नहीं है, कुछ भी बड़े अपडेट्स नहीं है, सभी नॉमिनल अपडेट्स ही है। HDFC Credila में स्टॉक के 90% स्टेक कम करने को लेकर के एक मिली स्वीकृति का ही लास्ट बड़ा अपडेट दिखा था। इस समय डिलीवरी तो बेटर है, लेकिन जो टेक्निकल ट्रेंड है वो काफी वीक है, और ना केवल वीकली वीक है बल्कि टू ईयर से वीकली टू ईयर के ट्रेंड ही निगेटिव दिख रहे हैं। आज के वॉल्यूम भी वन करोड़ थर्टी लाख के आसपास का नॉमिनल वॉल्यूम में स्टॉक ट्रेड करते दिखा। नॉमिनल वॉल्यूम इसीलिए क्योंकि तीन तीन करोड़ तक के भी वॉल्यूम स्टॉक में दिखे हैं। अब इसके चार्ट को देखें, चार्ट को देखने पे क्या समझ आ रहा है, यहाँ पे ये एक सपोर्ट है one three one three eight zero एक सपोर्ट है। यहाँ से गिरा, ट्रेंड आया, सेलिंग आई, ट्रेंड आया, सेलिंग आई, फिर हो सकता है ट्रेंड आए, सेलिंग आई। तो जो टेक्निकल ट्रेंड है वो वीक है और वीकनेस के ये रेजिस्टेंस है, और इसी रेजिस्टेंस से देखोगे तो सेलिंग दिख रहा है। तो इसीलिए हमने कहा था कि लॉन्ग करोगे तो मिनिमम 1480 को ब्रेकआउट करने दो। अभी टेक्निकल वीक है, इस सपोर्ट पे अपॉर्चुनिटी मिले तो एक प्रॉपर एसएल के साथ आना, नहीं तो यहाँ से ब्रेकआउट करे तो 1260 से लेकर के 1380 के बीच में धीरे धीरे माल को एक्युमुलेट करो, वही जो इन्वेस्टमेंट के पर्पज से है। शॉर्ट टर्म ट्रेंड बिल्कुल निगेटिव है और बिल्कुल इग्नोर करेंगे। और जिन्होंने भी लॉन्ग नहीं शॉर्ट कर रखा है उनके लिए एसएल यही होगा, 1450 टू 1470 के बीच के एसएल को लगा करके शॉर्ट ट्रेड को राइड कर।